हाय, आप अपने NCERT LEARNER में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे चैप्टर 4 जिसका नाम है Tribals, Dikus and the Vision of a Golden Age, मतलब आदिवासी, दिकू और एक स्वर्ण युग की कल्पना। इस चैप्टर में हम बेसिकली ट्राइबल्स के बारे में डिटेल में पढ़ने वाले हैं। तो ट्राइबल्स को डिटेल में जानने से पहले आइए पहले एक आदमी के बारे में थोड़ा जानते हैं जिनका नाम था बिरसा मुंडा। 1895 में बिरसा नाम के एक आदमी को बिहार में छोटा नागपुर के जंगलों गांवों में घूमता देखा गया। लोग कहते थे कि उसके पास चमत्कारी शक्तियां हैं, वो सारी बीमारियां दूर कर सकता था और अनाज की छोटी सी बोरी मतलब ग्रेन की ढेरी को वो कई गुना बढ़ा देता था। बिरसा ने ये खुद ऐलान कर दिया था कि उसे भगवान ने लोगों की रक्षा के लिए भेजा है, मतलब जो डिकूज है, मतलब बाहरी लोगों के लिए ये वर्ड यूज होता था, उसकी गुलामी से आजाद करने के लिए मतलब उसे भेजा गया है। कुछ समय के बाद ही हम देखते हैं कि हजारों लोग बिरसा के पीछे चलने लगे। वो उसे भगवान मानते थे। उन्हें यकीन था कि उनकी समस्याएं वह दूर करने आया है। बिरसा का जन्म एक मुंडा परिवार में हुआ था। मुंडा एक ट्राइबल ग्रुप है जो छोटा नागपुर में रहता है। बिरसा के फॉलोअर्स में इलाके के दूसरे ट्राइबल्स जैसे कि संथाल और ओरांव भी शामिल थे। ये सभी जो थे अपने आसपास आ रहे बदलावों और ब्रिटिश शासन के कारण पैदा हो रही समस्याओं से बेचैन थे। उनका जीने का तरीका नष्ट होता दिखाई दे रहा था। उनका जो लाइवलीहुड था वो भी एक खतरे में था। इसके अलावा अगर हम बात करें रिलीजन तो वो भी खतरे में महसूस हो रहा था। अब ये सवाल उठता है कि बिरसा जो है वो किन समस्याओं का हल करना चाहता था। जिन्हें डीकू कहा जा रहा है वे बाहरी लोग कौन थे? उन्होंने इलाके के लोगों को कैसे, मतलब एक तरह से बात करें, गुलाम बना लिया? ब्रिटिश राज्य में आदिवासी के साथ क्या हो रहा था? और भी प्रश्न है जैसे आदिवासी मतलब ट्राइबल्स का जीवन किस तरह बदल रहा था। इस चैप्टर में हम ऐसे ही कुछ सवालों पर विचार करेंगे और देखेंगे कि उनके साथ क्या हुआ। पिछले साल आपने ट्राइबल सोसाइटीज के बारे में पढ़ा था। ज़्यादातर हम जानते ही हैं कि जो ट्राइबल्स के रीति रिवाज और रस्में होते हैं वो ब्राह्मणों द्वारा निर्धारित रीति रिवाजों और रस्मों से बहुत ही अलग होती है। इन सोसाइटीज़ में आपको वो गहरे, अगर हम बात करें, सामाजिक भेदभाव देखने को नहीं मिलेंगे जो जाति पर आधारित समाजों में दिखाई देते हैं। वे सारे लोग जो बिलोंग करते हैं सेम ट्राइब को, वो अपने आप को और सारे लोगों को ऐसा समझते हैं जैसे वो उनके रिश्तेदार हैं। लेकिन इसका ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि जो ट्राइबल्स हैं उनके बीच कोई सोशल और इकोनॉमिक मतलब आर्थिक और सामाजिक फर्क नहीं था।
तो चलिए फिर ट्राइबल्स के बारे में डिटेल में पढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले हम देख लेते हैं कि आज हम बेसिकली उनके बारे में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि ट्राइबल ग्रुप्स कैसे रहते थे। इसमें हम देखेंगे कि कुछ जो थे वो झूम कल्टीवेटर थे, कुछ जो थे वो हंटर और गैदरर थे, इसके अलावा कुछ जो थे वो जानवर पालते थे और कुछ लोग जो थे वो एक जगह खेती करते थे। इसके बाद हम जानेंगे कि कॉलोनियल रूल जो है वो ट्राइबल लाइफ जो है वो कैसे अफेक्ट किया। इसमें हम देखेंगे कि जो ट्राइबल चीफ थे उनका क्या हुआ, शिफ्टिंग कल्टीवेटर के साथ क्या हुआ। इसके अलावा हम देखेंगे कि फॉरेस्ट लॉज जब आए तो उनका जो है क्या इम्पैक्ट हुआ। फिर हम देखेंगे कि ट्रेड में क्या प्रॉब्लम हुई और लास्टली हम इसी में देखेंगे कि वे लोग जो है वो काम के लिए क्यों निकल पड़े। ये सब पढ़ने के बाद लास्ट में हम बिरसा मुंडा के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे और उनके बारे में बहुत ही अच्छे से जानेंगे। तो बिना देर किए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम बात करेंगे कि ट्राइबल ग्रुप कैसे रहते थे। तो नाइनटीन सेंचुरी तक हम देखते हैं कि ट्राइबल ग्रुप जो है वो डिफरेंट पार्ट्स जो है इंडिया के, उसमें जो है अलग-अलग तरह के एक्टिविटीज में इन्वॉल्व थे। आइए हम डिटेल में जानते हैं कि वो कौन-कौन से एक्टिविटीज में इन्वॉल्व थे। तो उनमें से कुछ जो थे वो झूम कल्टीवेटर थे। ये जो है ये झूम कल्टीवेशन की प्रैक्टिस करते थे और इसको हम बोलते हैं शिफ्टिंग कल्टीवेशन। इस तरह की जो खेती होती है वो अधिकतर जंगलों में छोटे-छोटे लैंड पर की जाती थी। ये लोग जो थे वो जमीन पर धूप लाने के लिए पेड़ों के ऊपरी हिस्से को काट देते थे और जमीन पर उगी जो घास फूस होती थी उसको जलाकर साफ कर देते थे। इसके बाद वे घास फूस मतलब कि वेजिटेशन के जलने पर पैदा हुई राख को मतलब ऐश को खाली जमीन पर छिड़क देते थे। इस ऐश में पोटास होती थी जिससे जो है मिट्टी फर्टाइल हो जाती थी। वे जो है कुल्हाड़ी से पेड़ों को काटते थे और कुदालों से जमीन की ऊपरी सतह को जो है एक तरह से साफ कर देते थे। वे जो है खेतों को जोतने और बीज रोपने की बजाय उन्हें बस खेत में बिखेर देते थे। जब एक बार फसल जो है वो तैयार हो जाती थी तो उसे वह काट कर दूसरी जगह के लिए चल पड़ते थे। जहां से उन्होंने अभी जो है फसल काटी थी वो जगह कई सालों तक फैलो ही छोड़ दी जाती थी, मतलब पड़ती ही छोड़ दी जाती थी। ये फैलो लैंड वो फील्ड होती है जो कि ऐसे ही मतलब बिना खेती के छोड़ दी जाती है कुछ समय के लिए, जिससे जो है सॉइल जो है अपना फर्टिलिटी वो रिकवर कर ले।
तो आगे बढ़ते हैं। तो ये जो शिफ्टिंग कल्टीवेटर थे ये जनरली जो है हिली और फॉरेस्टेड ट्रैक जो होती है नॉर्थ ईस्ट और सेंट्रल इंडिया में, वहां पर पाए जाते थे। ये जो ट्राइबल पीपल थे इनकी जो जिंदगी थी वो जंगलों में फ्री मूवमेंट और क्रॉप्स को उगाने के लिए जमीन और जंगलों के इस्तेमाल पर आधारित थी। वे केवल इसी तरीके से शिफ्टिंग कल्टीवेशन कर सकते थे। तो ये तो हमने जाना कि कुछ जो थे वो शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स थे। अब हम जानेंगे कि कुछ जो थे वो हंटर और गैदरर थे। बहुत सारे इलाकों में ट्राइबल ग्रुप्स एनिमल्स का शिकार करके और फॉरेस्ट प्रोड्यूस को इकट्ठा करके अपना काम चलाते थे। वे जंगलों को अपनी जिंदगी के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी मानते थे। तो उड़ीसा के जंगलों में रहने वाला खोंड इसी तरह का एक कम्युनिटी था। इस कम्युनिटी के लोग टोलियां बना के, मतलब एक साथ मिलके शिकार पर निकलते थे और जो हाथ लगता था उसे आपस में बांट लेते थे। वे जंगलों से मिले फ्रूट्स और रूट्स, मतलब फल और जड़ें, उसे खाते थे। वे जो है खाना पकाने के लिए साल और के बीजों का तेल इस्तेमाल करते थे। साल जो है वो एक तरह का पेड़ है और महुआ जो है वो एक तरह का फूल है जिसे खाया जाता है या फिर शराब बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इलाज के लिए जो है वो बहुत सारी जंगली जड़ी बूटियां का इस्तेमाल करते थे और जंगलों से इकट्ठा हुई चीजों को लोकल बाजारों में बेच देते थे। जब भी लोकल वेवर और लेदर वर्कर जैसे, जैसे कि मतलब बुनकरों और चमड़ा कारीगरों को कपड़े व चमड़े की रंगाई के लिए कुसुम और पलाश के फूलों की अगर हम बात करें ज़रूरत होती थी तो वे खोंड कम्युनिटी के लोगों को ही कहते थे। तो हम देख सकते हैं कि खोंड कम्युनिटी की अपनी ही इंपॉर्टेंस है। तो आइए अब जानते हैं कि ये जो फॉरेस्ट पीपल थे इनको जो है चावल और जो अन्य अनाज होते थे वो कहाँ से मिलते हैं। तो कई बार तो चीज़ों की जो है अदला बदली से काम चल जाता था। वे जो है अपनी कीमती फॉरेस्ट प्रोड्यूस के बदले ज़रूरत की चीज़ें ले लेते थे। इसके अलावा कई बार जो है उन्हें चीज़ें खरीदने के लिए अपने पास जो छोटी मोटी अर्निंग होती थी उनका भी सहारा लेना पड़ता था। इनमें से जो है कई लोग जो है आसपास के गांवों में जाकर नौकरी भी करते थे। कोई बोझा ढोता था तो कोई जो है सड़क निर्माण कार्यों में नौकरी करता था, तो कोई जो है अगर हम बात करें तो खेतों में मजदूरी का काम करता था। तो इस तरह से जो है बहुत तरह के वो काम भी करते थे।
और ये जो ट्राइबल मतलब पीपल होते थे, इनको जो है मजदूरी के लिए ज़्यादा भटकना तब पड़ता था जब जो है वन का जो उत्पाद मतलब एक तरह से जो फॉरेस्ट प्रोड्यूस होता था वो कम पड़ जाता था। लेकिन इनमें से बहुत सारे ऐसे भी थे जो कि मतलब अगर हम बात करें तो दूसरों के लिए काम करने से कतराते थे, जैसे कि सेंट्रल इंडिया के वैगाज। वैगाज जो है वो खुद को जंगल की एक तरह से संतान मानते थे, मतलब जंगल का लोग मानते थे, जो केवल जंगल की उपज पर ही जिंदा रह सकता था और मजदूरी करना उनके लिए अपमान की बात थी। ट्राइबल ग्रुप्स को जो चीज़ें आसपास पैदा नहीं होती थी उन्हें हासिल करने के लिए अगर हम बात करें तो खरीदना और बेचना भी पड़ता था। इसी वजह से वो कई बार जो है ट्रेडर और मनी लेंडर और जो महाजन होते थे उन पर जो है डिपेंड हो जाते थे। व्यापारी जो है वो बेचने की चीजें लेकर आते थे और भारी कीमत पर चीजों को बेचते थे। इसके अलावा अगर हम बात करें जो मनी लेंडर होते थे वो भी जो है ट्राइबल्स को कर्जा तो देते थे, लेकिन इसके बदले जो है बहुत ही ज्यादा इंटरेस्ट लेते थे। इस तरह से अगर हम बात करें तो बाजार और कॉमर्स ने आदिवासियों को कर्ज और गरीबी में ढकेल दिया। लिहाजा जो है वे मनी लेंडर और ट्रेडर को जो है वो बाहरी शैतान और अपनी सारी मुसीबतों की जड़ मानने लगे थे। तो ये तो हमने जाना कि कुछ जो थे वो हंटर और गैदरर थे। अब हम जानेंगे कुछ जो हैं वो जानवर पालते थे, तो उनके बारे में अब हम जानेंगे। बहुत सारे जो ट्राइबल ग्रुप थे वो जानवरों को पालकर अपनी जिंदगी चलाते थे। वे जो है पैस्टोरलिस्ट थे, मतलब चरवाहे थे, जो मौसम के हिसाब से कैटल या अगर हम बात करें सीप मतलब कि मवेशी और भेड़ों के झुंड को लेकर यहाँ से वहाँ जाते रहते थे। जब एक जगह का ग्रास मतलब घास खत्म हो जाता था तो वे दूसरे इलाके में चले जाते थे। पंजाब के पहाड़ों में रहने वाले बन गुज्जर और आंध्र प्रदेश के लबारिया आदि जो समुदाय थे वो गाय भैंस के झुंड को पालते थे। कुल्लू के गद्दीज गररिया थे, मतलब सेफर्ड थे, और कश्मीर के जो बकरवाल थे वो बकरिया पालते थे। तो आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करेंगे कि कुछ लोग जो है वो एक जगह खेती करते थे। नाइनटीन सेंचुरी से पहले ही हम देखते हैं कि बहुत सारे जो ट्राइबल ग्रुप हैं वो एक जगह टिककर खेती करने लगे थे। वे बार-बार जगह बदलने की बजाय साल दर साल अगर हम बात करें तो एक ही जगह खेती करते थे।
वे जो है अब हलों का इस्तेमाल करने लगे थे और धीरे-धीरे उन्हें जमीन पर अधिकार भी मिलते जा रहे थे। बहुत सारे जो मतलब बात करें जो ग्रुप्स थे उनमें जो है बात करें तो छोटा नागपुर के जो मुंडाओ थे उनकी तरह ही जमीन पूरे कबीले की संपत्ति होती थी। क्लैन के सभी सदस्यों को उन, अगर हम बात करें तो ओरिजिनल सेटलर्स का डिसेंडेंट माना जाता था जिन्होंने सबसे पहले आकर जमीन को क्लियर किया था। लिहाजा जमीन पर सभी का बराबर हक होता था। फिर भी अक्सर ऐसा होता था कि के मतलब क्लैन के कुछ लोग औरों से ज़्यादा जो है वो पावर जुटा लेते थे, कुछ जो है उनमें से चीफ बन जाते थे और बाकी जो है उनके फॉलोअर होते थे। जो है इनमें से ताकतवर होते थे वे जो है खुद खेती करने की बजाय अक्सर जो है अपनी ज़मीन दूसरों को रेंट पर दे देते थे। ब्रिटिश ऑफिशियल्स गोंड और संथाल जैसे एक जगह ठहर कर रहने वाले ट्राइबल ग्रुप को जो हंटर गैदरर और शिफ्टिंग कल्टीवेटर थे उनके मुकाबले ज़्यादा सिविलाइज्ड अगर हम बात करें तो सभ्य दिखाई देते थे उनको। जो लोग जंगलों में रहते थे उन्हें जंगली और खूंखार माना जाता था। ब्रिटिशर्स को लगता था कि उन्हें जो है अस्थायी रूप से एक जगह बसाना और उन्हें सिविलाइज मतलब सभ्य बनाना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। तो इस तरह से हमने जाना कि वो किस तरह से रहते थे और उसके लिए जो है वो क्या-क्या एक्टिविटीज़ करते थे। अब हम जानेंगे कि ये जो कॉलोनियल रूल आया वो जो है उनके जीवन पर एक तरह से क्या अफेक्ट किया। तो ब्रिटिश शासन के दौरान ये जो ट्राइबल ग्रुप्स थे उनका जीवन जो है एकदम बदल गया। आइए देखते हैं कि ये बदलाव क्या थे। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि ये जो ट्राइबल चीफ्स थे इनका क्या हुआ। तो अंग्रेजों के आने से पहले बहुत सारे इलाकों में जो ट्राइबल के चीफ थे उनका जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट स्थान होता था। उनके पास औरों से ज़्यादा इकोनॉमिक पावर मतलब आर्थिक ताकत होती थी और वे जो है अपने इलाके पर कंट्रोल रखते थे। कई जगह उनकी अपनी पुलिस होती थी और वे ज़मीन मतलब लैंड और जो फॉरेस्ट मैनेजमेंट था उसके जो नियम होते थे वो खुद बनाते थे। ब्रिटिश शासन के दौरान हम देखते हैं कि ये जो ट्राइबल चीफ्स थे इनके कामकाज और अधिकार जो है वो काफ़ी बदल गए थे। उन्हें कई कई गांवों पर ज़मीन का मालिकाना हक तो मिला, लेकिन उनकी जो शक्तियाँ थी वो एक तरह से छिन गई। उन्हें जो है ब्रिटिश अधिकारियों द्वारा बनाए गए नियमों में को मानने के लिए बाध्य कर दिया गया एक तरह से। उन्हें जो है वो अंग्रेज़ों को ट्रिब्यूट देना पड़ता था, मतलब नजराना देना पड़ता था, और अंग्रेज़ों के जो प्रतिनिधि होते थे उनके तरफ से अगर हम बात करें तो अपने ग्रुप्स को अनुशासन में भी रखना होता था।
पहले जो उनके पास ताकत होती थी अब वो नहीं रही। वे जो है अपना ट्रेडिशनल फंक्शन जो है उसको अब एक तरह से बात करें तो फुलफिल नहीं कर पा रहे थे। तो ये तो हमने जाना कि ट्राइबल चीफ्स के साथ क्या हुआ। अब हम बात करेंगे कि ये जो शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स थे इनका क्या हुआ। ऐसे ग्रुप से जो ब्रिटिशर्स थे काफी परेशान रहते थे, जो यहाँ वहाँ भटकते रहते थे और एक जगह रुक कर नहीं रहते थे। वे चाहते थे कि ये जो ट्राइबल ग्रुप्स हैं एक जगह रुक कर रहें और खेती करें। वे ऐसा इसलिए चाहते थे क्योंकि एक जगह रहने वाले किसानों को कंट्रोल करना आसान था। ब्रिटिशर्स जो हैं अपने शासन के लिए रेगुलर रेवेन्यू भी चाहते थे। फलस्वरूप हम देखते हैं कि उन्होंने जमीन के बारे में कुछ नियम लागू कर दिए। उन्होंने जमीन को मेजर कर प्रत्येक व्यक्ति का हिस्सा तय कर दिया। उन्होंने ये भी तय कर दिया कि किसे जो है कितना रेवेन्यू देना होगा। कुछ पीजेंट्स को हम देख रहे हैं कि डिक्लेयर कर दिया गया कि वो लैंड ओनर होंगे और कुछ को जो है वो टीनेंट घोषित कर दिया गया। तो जैसा कि हम पहले ही जानते हैं और चैप्टर टू में देख चुके हैं कि जो टेनेंट्स होते थे वो जो है रेंट देते थे लैंड ओनर को, और जो लैंड ओनर होते थे वो जो है रेवेन्यू पे करते थे स्टेट को। तो आगे हम देखते हैं कि जो ब्रिटिश का एक तरह से कोशिश था कि वो जो है झूम की खेती करने वाले मतलब झूम कल्टीवेटर को जो है वो सेटल करवा दे, ये जो है बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हुआ। जहाँ पे पानी कम हो और मिट्टी सूखी हो वहाँ हलों से खेती करना आसान नहीं होता है, बल्कि हलों की मदद से खेती करने वाले जो झूम कल्टीवेटर्स थे उनको जो है अक्सर नुकसान ही हुआ, क्योंकि उनकी खेती जो है अच्छी उपज नहीं दे पाती थी। इसलिए नॉर्थ ईस्ट इंडिया के झूम कल्टीवेटर्स इस बात पर अड़े रहे कि उन्हें जो है ट्रेडिशनल मतलब परंपरागत ढंग से ही जीने दिया जाए। बहुत ज़्यादा विरोध होने के कारण अंग्रेजों को मतलब ब्रिटिशर्स को आखिरकार उनकी बात माननी पड़ी और ऐसे कबीलों को जंगल के कुछ हिस्सों में जो है शिफ्टिंग कल्टीवेशन की छूट दे दी गई। आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करेंगे फॉरेस्ट लॉ की और उसके इफेक्ट्स की। जैसा कि हमने देखा कि जो ट्राइबल ग्रुप्स हैं उनका जीवन जंगलों से जुड़ा हुआ था, इसलिए जो फॉरेस्ट में मतलब कि लॉ आए, मतलब कि जंगल में जो कानून आए, उनके बदलाव से आदिवासी जो है मतलब जो ट्राइबल्स थे उनके जीवन पर बहुत ही भारी असर पड़ा। ब्रिटिश ने सारे जंगलों पर अपना कंट्रोल स्थापित कर लिया और जंगलों को राज्य की संपत्ति घोषित कर दिया था। कुछ जंगलों को रिजर्व फॉरेस्ट घोषित कर दिया गया। ये ऐसे जंगल थे जहां अंग्रेज जो है अपनी जरूरत के लिए टिम्बर की जो लकड़ी होती थी वो पैदा होती थी।
इन जंगलों में लोगों को स्वतंत्र रूप से घूमने, झूम खेती करने, फल इकट्ठा करने या जानवरों का शिकार करने की इजाज़त नहीं थी। ऐसी सूरत में भला जूम कल्टीवेटर किस तरह जिंदा रह सकते थे? इसलिए उन्होंने, मतलब अगर हम बात करें उन्हीं में से बहुत सारे लोग जो है वो काम और रोजगार की तलाश में मजबूरन दूसरे इलाकों में जाने लगे। जैसे ही अंग्रेजों ने, मतलब कि ब्रिटिश ने, जंगलों के भीतर ट्राइबल्स के रहने पर पाबंदी लगा दी, उनके सामने एक समस्या पैदा हो गई। समस्या ये थी कि रेलवे स्लीपर्स के लिए पेड़ काटने और लकड़ी को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए मजदूरों का इंतजाम कहाँ से किया जाए। कॉलोनियल ऑफिशियल ने इसका भी एक हल ढूंढ निकाला। उन्होंने तय किया कि झूम कल्टीवेटर्स को जंगल में जमीन के छोटे-छोटे टुकड़े दिए जाएंगे और उन्हें वहां खेती करने की भी छूट होगी, बशर्ते गांवों में रहने वालों को फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के लिए मजदूरी करनी होगी और जंगलों की देखभाल भी करनी होगी। इस तरह बहुत सारे इलाकों में फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने बहुत ही सस्ते लेबर की, अगर हम बात करें तो रेगुलर सप्लाई के लिए फॉरेस्ट विलेज बसा दिए। पर ऐसा नहीं है कि लोगों ने विरोध नहीं किया। बहुत सारे जो ट्राइबल्स थे, मतलब ग्रुप, उन्होंने जो है कॉलोनियल जो लॉज थे उसके खिलाफ जो है विरोध किया। उन्होंने जो है नए नियमों का पालन करने से इनकार कर दिया और उन्हीं तौर तरीकों से चलते रहे जिन्हें सरकार गैर कानूनी घोषित कर चुकी थी। कई बार उन्होंने खुलेआम बगावत भी कर दी। 1906 में सोंगराम संगमा द्वारा आसाम में और 1930 के दशक में हम देखते हैं कि जो मध्य प्रांत में, मतलब सेंट्रल प्रोविंस में जो अगर हम बात करें फॉरेस्ट सत्याग्रह हुआ था, इसी तरह के विद्रोह थे। तो आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करेंगे कि ट्रेड में, मतलब व्यापार में क्या समस्या थी। नाइनटीन सेंचुरी के दौरान ट्राइबल ग्रुप्स ने यह पाया कि जो ट्रेडर और मनी लेंडर हैं, मतलब व्यापारी और जो महाजन हैं, वो जंगलों में जल्दी जल्दी आने लगे हैं। वे जो है फॉरेस्ट प्रोड्यूस खरीदने, कैश लोन देने और ट्राइबल्स को मजदूरी पर रखने के लिए आ रहे थे। इन सारे बदलावों से क्या असर पड़ने वाले हैं, यह ट्राइबल ग्रुप्स को समझने में कुछ समय लग गया। यह समझने के लिए आइए सिल्क ग्रोवर की स्थिति को देखें।
एटीन सेंचुरी में हम देखते हैं कि जो इंडियन सिल्क था उसका जो है यूरोप के बाजारों में बहुत ही ज़्यादा डिमांड था, मतलब मांग थी। इंडियन सिल्क की अच्छी अगर हम बात करें क्वालिटी सबको आकर्षित करती थी और भारत का जो है निर्यात मतलब एक्सपोर्ट जो है वो तेजी से बढ़ रहा था। जैसे जैसे मार्केट एक्सपेंड किया मतलब बाजार फैला, ईस्ट इंडिया कंपनी के जो अफसर थे इस मांग को पूरा करने के लिए सिल्क प्रोडक्शन पर जोर देने लगे। झारखंड में स्थित हजारीबाग के आसपास रहने वाले जो संथाल थे वो सिल्क के कुकुन्स को पालते थे। सिल्क के ट्रेडर्स अपने एजेंटों को भेजकर ट्राइबल्स को कर्जा देते थे और उनके जो कुकुन्स होते थे उनको इकट्ठा कर लेते थे। उस समय जो है एक हजार कुकुन्स के लिए तीन चार रुपए ही मिलते थे। इसके बाद जो है इन कुकुन्स को बर्दवान या गया भेज दिया जाता था, जहां उन्हें पांच गुना कीमत पर बेचा जाता था। एक्सपोर्टर और सिल्क ग्रोवर के बीच कड़ी का काम करने वाले मिडिलमैन को जमकर मुनाफा होता था। ये जो सिल्क ग्रोवर होते थे उनको बहुत मामूली फायदा मिलता था, इसलिए स्वाभाविक है कि बहुत सारे जो ट्राइबल ग्रुप हैं वो मार्केट और ट्रेडर को अपना सबसे बड़ा दुश्मन मानने लगे थे। अब हम बात करेंगे उन ट्राइबल्स की जो काम की तलाश में निकले थे। काम की तलाश में घर से दूर जाने वाले ट्राइबल्स की दशा तो और भी खराब थी। नाइनटीन सेंचुरी के आखिर से ही टी प्लांटेशन फैलने लगे थे और माइनिंग भी एक इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री बन गया था। आसाम के टी प्लांटेशन मतलब चाय बागानों में और झारखंड की कोयला खदानों में काम करने के लिए ट्राइबल्स को बड़ी संख्या में भर्ती किया गया। इन लोगों को ठेकेदारों की तरफ से भर्ती किया जाता था। ये ठेकेदार न केवल उन्हें बहुत कम वेतन देते थे बल्कि उन्हें वापस घर भी नहीं लौटने देते थे। तो ये तो हमने देखा कि कॉलोनियल रूल ने ट्राइबल ग्रुप को किस तरह से अफेक्ट किया। आइए अब क्लोजर लुक देते हैं उन ट्राइबल ग्रुप्स को जो नाइनटीन्थ और ट्वेंटी सेंचुरी के दौरान हमें दिखे। नाइनटीन्थ और ट्वेंटी सेंचुरी के दौरान देश के अलग-अलग भागों में ट्राइबल ग्रुप्स ने बदलते कानूनों, अपने प्रैक्टिसेस पर लगी पाबंदियों, नए टैक्सेस और व्यापारी मतलब कि ट्रेडर और मनी लेंडर द्वारा किए जा रहे शोषण के खिलाफ कई बार बगावत की। जैसे कि 1831 से 1832 के बीच में कोल्स ने की और 1855 में संथालों ने बगावत कर दी थी।
इसके अलावा सेंट्रल इंडिया में बस्तर विद्रोह 1910 में हुआ और 1940 में महाराष्ट्र में वर्ली विद्रोह हुआ। बिरसा जो इस आंदोलन का नेतृत्व कर रहे थे वो भी इसी तरह का विद्रोह था। तो आइए अब हम बिरसा मुंडा के बारे में बहुत ही डिटेल में जानते हैं, जिसकी कुछ झलक आप चैप्टर के स्टार्ट में देख चुके हैं। बिरसा मुंडा का जन्म 1870 के दशक के मिड में हुआ। उनके पिता जो थे वो बहुत ही गरीब थे। बिरसा का जो बचपन था वो भेड़ बकरियों चराते, बांसुरी बजाते और स्थानीय अखाड़ों में नाचते गाते बीता था। उनकी जो परवरिश थी वो मुख्य रूप से बोहोंडा के आसपास के जंगलों में हुई। गरीबी से लाचार बिरसा के पिता को काम की तलाश में जगह-जगह भटकना पड़ता था। लड़कपन में ही बिरसा ने अतीत में हुए मुंडा विद्रोहों की कहानियां सुन ली थी। कई बार कम्युनिटी के सरदारों को विद्रोह का आह्वान करते देखा था। बिरसा के जो कम्युनिटी के लोग थे वो ऐसे गोल्डन एज की बात किया करते थे जब मुंडा लोग डीकू से पूरी तरह आजाद थे। सरदारों का कहना था कि एक बार फिर जो है उनके कम्युनिटी के परंपरागत जो अधिकार हैं वो बहाल हो जाएंगे। वे खुद को इलाके के ओरिजिनल सेटलर्स का डिसेंडेंट मानते थे और अपनी जमीन की लड़ाई लड़ रहे थे। वे जो है लोगों को ये याद दिलाते थे कि उन्हें जो है अपना किंगडम मतलब साम्राज्य जो है वापस पाना है। बिरसा जो है वो लोकल मिशनरी स्कूल में जाने लगे और वहाँ जो है उन्हें मिशनरियों के द्वारा उपदेश सुनने का मौका मिला। वहाँ भी उन्होंने यही सुना कि जो मुंडा समुदाय है वह स्वर्ण का जो मतलब गोल्डन एज का जो साम्राज्य का वो बात कर रहे हैं वो हासिल कर सकते हैं और अपने खोए हुए अधिकार जो है वो भी जो है वापस पा सकते हैं। अगर वे अच्छे ईसाई मतलब क्रिश्चियन बन जाएं और अपनी खराब आदतें छोड़ दे तो वो ऐसा हो सकता है। बाद में बिरसा ने एक जाने माने वैष्णव धर्म प्रचारक के साथ भी कुछ समय बिताया। उन्होंने जो है जनेऊ धारण किया और शुद्धता मतलब प्यूरिटी व दया पर जोर देने लगे। अपनी किशोर अवस्था में बिरसा जिन विचारों मतलब कि आइडियाज के संपर्क में आए उनसे जो है वो काफी गहरे तौर पर प्रभावित थे। बिरसा का आंदोलन ट्राइबल सोसाइटी को सुधारने का आंदोलन था। उन्होंने मुंडाओं से आह्वान किया, मतलब कि एक तरह से उनसे रिक्वेस्ट किया कि वे जो है शराब पीना छोड़ दें।
गांवों को साफ रखे और डायन व जादू टोने में विश्वास न करें। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि बिरसा ने मिशनरियों और हिंदू जमींदारों का भी लगातार विरोध किया। वह उन्हें बाहर का मानते थे जो मुंडा के जीने के तरीके को नष्ट कर रहे थे। 1895 में बिरसा ने अपने फॉलोअर से आह्वान किया कि वे अपने ग्लोरियस पास्ट को रिकवर करने के लिए संकल्प लें। वो अतीत के एक ऐसे स्वर्ण युग मतलब गोल्डन एज, सतयुग की चर्चा करते थे जब मुंडा लोग अच्छा जीवन जीते थे, एम्बैंकमेंट का निर्माण करते थे, कुदरती झरनों को नियंत्रण करते थे, पेड़ और बाग लगाते थे, पेट पालने के लिए खेती करते थे। तो ये सारी चीजें वो याद दिलाते थे। उस युग में मुंडा जो है अपने बिरादरों और रिश्तेदारों का खून नहीं बहाते थे, वे ईमानदारी से जीते थे। बिरसा चाहते थे कि लोग जो है एक बार फिर जो है अपनी जमीन पर खेती करें, एक जगह पर टिक कर रहे और अपने खेतों में ही काम करें। अंग्रेजों को मतलब कि ब्रिटिश ऑफिशियल्स को बिरसा आंदोलन के पॉलिटिकल एम से बहुत ज़्यादा परेशानी थी। यह आंदोलन मिशनरियों, फिर से मनी लेंडर्स, हिंदू लैंडलॉर्ड और सरकार को बाहर निकालकर बिरसा के नेतृत्व में मुंडा राज स्थापित करना चाहता था। ये जो आंदोलन था इन्हीं ताकतों को मुंडाओं की सारी समस्याओं व कष्टों का सोर्स मानता था। ब्रिटिश की लैंड पॉलिसी जो है उनकी परंपरागत जो लैंड व्यवस्था थी उसको नष्ट कर रही थी। जो हिंदू लैंडलॉर्ड थे और जो मनी लेंडर थे उनकी ज़मीन छीनते जा रहे थे और जो मिशनरी थे उनकी परंपरागत संस्कृति मतलब कि जो ट्रेडिशनल कल्चर था उनकी आलोचना करते थे। जब यह आंदोलन फैलने लगा तो ब्रिटिश ने सख्त कार्रवाई का फैसला किया। उन्होंने 1895 में बिरसा को गिरफ्तार किया और दंगे फसाद के आरोप में दो साल की सजा सुनाई। 1897 में जब वो जेल से लौटे तो उसके बाद बिरसा समर्थन जुटाने के लिए गांव-गांव घूमने लगे। उन्होंने लोगों को उकसाने के लिए ट्रेडिशनल सिंबल और लैंग्वेज का इस्तेमाल किया। वे आह्वान कर रहे थे कि उनके नेतृत्व में साम्राज्य की स्थापना के लिए रावणों मतलब डिकूज और यूरोपियंस को तबाह कर दे। बिरसा के जो फॉलोअर्स थे उन्होंने डिकूज और यूरोपियन पावर के जो सिंबल होते थे उनको निशाना बनाने लगे। उन्होंने पुलिस स्टेशन और चर्चों पर हमले किए और महाजनों मतलब मनी लेंडर व जमींदारों की संपत्ति पर धावा बोल दिया, मतलब रेड मार दिया। सफेद झंडा जो है वो बिरसा राज का एक तरह से प्रतीक था।
बाद में हम देखते हैं कि 1900 में बिरसा की क्लोरा मतलब हैजे से मौत हो गई और आंदोलन जो है वो ठंडा पड़ गया। ये जो आंदोलन है ये दो मायनों में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। पहला, इसने जो है कॉलोनियल गवर्नमेंट को ऐसे कानून लागू करने के लिए मजबूर किया जिनके जरिए डिकूज जो है वो ट्राइबल्स की जमीन पर आसानी से कब्जा न कर सके। दूसरा, इसने एक बार फिर जता दिया कि अन्याय का विरोध करने और जो कॉलोनियल शासन के विरुद्ध अपने गुस्से को व्यक्त करने में जो ट्राइबल्स हैं वो सक्षम हैं। उन्होंने अपने खास अंदाज में अपनी खास रिचुअल्स और स्ट्रगल के सिंबल्स के जरिए इस काम को अंजाम दिया। तो इसके साथ ही ये चैप्टर कंप्लीट होता है। और अगर आपको इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी परेशानी हुई हो तो आप अपना क्वेश्चन जो है कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। आपका जो सवाल है उसका जवाब जल्दी से जल्दी आपको मिल जाएगा। ठीक है, फिर मैं अगले चैप्टर के साथ मिलता हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो लाने का उत्साह बना रहे। Thank you for watching this video. God bless you.